नमस्कार दोस्तों जैमा काली आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में अगले दो दिनों में आपके दुश्मनों के जीवन का एक नया बड़ा बदलाव आपके सामने आएगा और आपके दुश्मन भी शोक मनाने पे मजबूर हो जाएंगे जी हाँ दोस्तों और आप लोगों को मिलेंगी तीन बड़ी खुशकबरियां सुनकर दोस्तों आप और आपका पूरा परिवार पूरा जुमने लग जाएगा जी हाँ दोस्तों जिन्दगी का सबसे हसीन पल आप अपने परिवार के साथ अब बिताने जा रहे हैं दोस्तों यदि आज की पूरी वीडियो आपने ग्रह गोचर पर आधारित पूरे इन दिनों में देख ली दोस्तों तो आपको अपने जीवन में नया समय लाने से कोई भी नहीं रुख सकता है और तीनों लोक में हड़कम मचने वाला है जी हां दोस्तों इस समय में आप लोगों को नया बदलाव होगा और ऐसा बदलाव आएगा जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे ग्रह गोचर आपके पक्ष में है भाग ये भी आपका साथ दे रहा है मौके पर चौका मारेंगे तो आपका काम आसानी से होगा लेकिन जहां पर भी थोड़ा सा समय का आपने दुर्पयों किया तो वहाँ वाजीब पलट सकती है आज की पूरी वीडियो ग्रह गोचर पर आधारित है हमारा आपसे खास निवेदन है कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंतक देखियेगा बातों को अच्छे से सुर समझने की कोशिश कीजेगा और दोस्तों आपको इसके साथी साथ आपको बता दे खास बात ये है कि आप अपने जीवन के नए और बड़े बदलाव के लिए तैयार हो जाएए ताकि दोस्तों आप लोगों को नए बदलाव हो सकें दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हर ग्यान परदक वीडियो की जानकारी आपको प्राप्त हो सकें और कमेंट बॉक्स में सची श्रदा से जैमा काली अवशे लिखिएगा और अब हम जानेंगे आपका स्वास कैसा रहेगा विध्यारतियों के लिए दिन कैसा रहेगा बेरोजगार लोगों के लिए दिन कैसा रहेगा और दोस्तों अन्यशबी छेतरों के लिए दिन कैसा रहेगा इन सबी की सटीक जानकारी आज हम आपको देने वाले हैं आप से निवेदन है कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंतक देखें ताकि आप लोगों के जीवन में प्रतेक जानकारी आपको समय पर और सटीक तरीके से प्राप्त हो सके दोस्तों आपने अपने जीवन में बहुत बुरा समय देखा है और बहुत अच्छा समय भी देखा है कई बार तो ऐसा होता है कि जब आप अपने दुख को लेकर स्वेम ही बैठे हैं तो दोस्तों आज हम संपून, सटीक, राशी फल आज आपको देने वाले हैं इसलिए आप खास सावधानिये को आववशी रखे लेकिन सबसे पहले जान लेती हैं आज का महदपून ग्यान दोस्तों बगैर बुलाए किसी के घर नहीं जाना चाहिए जिहां दोस्तों बिना किसी कारण किसी दूसरे के घर में नहीं जाना चाहिए बिना कारण किसी दूसरे के घर जा जी हैं दोस्तो आप उस कारे के लिए अग्रिसर होते रहिए दोस्तो यदि आज़ का ग्यान आपको पसंद आया हो और आप कुछ नए असीक पाए हो तो कमेंट बॉक्स में सचीश रदा से जय श्री क्रिशन रादे रादे अवशे लिक्षे तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इन दो दिनों में कुछ महदबुन साथधानियों के बारे में अपने विचारों को दोस्तों लंबे समय के लिए आप लोगों को इस्थनांतरिन कर देना है क्योंकि दोस्तो कुछ न कुछ विचार आप लोगों को नकारात्मक इस्थितियों का सामना करने पर मजबूर कर सकते हैं ववसाई कारे प्रणाली में बहतर होंगे नई योजनाओं पर भी दोस्तो कारे करने की आवशक्ता है हाला कि फिलहाल में दोस्तो आय की इस्थिती से संबंदित या तयात ही रहेगा नौकरी पेशा लोगों के लिए इस्थान परिवर्तन की योग है लव लाइफ की बात की जाए तो घर में शान्दी पूर्ण महौल रहेगा किसी विपरीत लिंगी व्यक्ती के साथ में दोस्तो आप लोगों का आकरिशन बल सकता है यह प्रेम संबंदों में भी दोस्तो प्रेणना इस्तगित कर सकता है इसके साथी साथ दोस्तो व्यवसाय में भी आप लोगों का दोस्तो कुछ पराजे पराजित हो सकता है positive लोगों के साथ में अपना समय वतीत करे तो ये आप लोगों के लिए काफी बहतर रहने वाला है इसके साथ ही दोस्तों आप सभी को बताना चाहूंगी कि आप लोगों को कुछ वक्त के लिए कुछ चीजों को भूलने की आवशकता है जो काम आप कर चुके हैं उसके चलते दोस्तों आज आपको पहचान मिलने वाली है चात्री चात्राओं को आज अपने काम को कल पर नहीं टालना चाहिए दोस्तों आपको जब भी खाली समय मिले तो आप अपने कारे को पूरा जरूर करें ऐसा करना आपके लिए हितकारी रहेगा आपका व्यवाहिक जीवन आपके परिवार के चलते दोस्तों नकरात्मग ग्रूप से प्रभावित हो सकता है लेकिन आप दोनों खुश्यारी से चीजे समहाल सकते हैं इसके साथी साथ आपको बताएं कि दिन आपका आराम से गुजरेगा मित्र काफी सहयोगी रहेंगे दोस्तों वस्तुता किसी खास काम को लेकर के भी बातचीत हो सकती है किसी भी महदपून काम को करने से पहले अपने प्रिये जरों से सलहा लेना आपके लिए बहुत ही फायदे मत रहेगा ध्यान रहे कि किसी भी विपरीत परिस्तिती में आपको अपने होसले को मजबूत रखना है और समधान निकालने का प्रयास करना होगा इसके लिए दोस्तों कुछ समय एकान्द में या फिर किसी अध्यात्म के स्थान पर अवश्य बिताएं व्यवसाय के स्थान में परिवर्तल लाने के लिए नय तकनीक वा का भी प्रयोग करें वस्तुता दोस्तों आप लोगों को मीडिया से जुड़े हुए प्रवसाय में सुधार होगा एवं दोस्तों पती-पत्नी के आपसी सहयोग से आप में और आपके प्रेमिका में नजदी किया बढ़ने वाली है साथी आपको बताएं बड़े भाई भेन मित्र आपकी प्रेनला का सरोत है यदि साथी के इंतिजार में है तो दोस्तों खुश हो जाईए क्योंकि जल्द ही आपके दिल में खुशियों के फूल खिलने वाले हैं दोस्तों आपके आकर्शन और करिश्मा की किसी का भी दिल जीट सकते हैं दोस्तों रिष्टों का महत्व आप से अधिक और कोई भी नहीं समझ सकता है अधिक काम की वज़ा से आज आप कुछ परेशान हो सकते हैं लेकिन दोस्तों इससे आपको यह पता चल जाएगा कि आपका जीवन साथी आपके लिए कितना महत्व पून है दोस्तों रिष्टे में यदि कोई समझ से या फिर तनाफ चल रहा है तो जितना जल्दी हो सके इसे आपको खत्म कर लेना है ध्यान रहे कि बासी फूल और बेजान रिष्टे कभी भी जिन्दगी को गुलजार नहीं कर सकते हैं बात कर लेते हैं आपके लव लाइफ के बारे में प्रेम जीवन कैसा रहेगा आईए जानते हैं तो दोस्तों आपको अपने साती की शारिरिक या फिर भावनात्मक रूप से भी चाहे जो कि दोस्तों आप से दूर हो वस्तुता शारिरिक दूरी को पाटना मुश्किल है पर दोस्तों भावनात्मक तौर पर आप आसानी से अपने साती के साथ में जुड़ सकते हैं इस पीज आपको अपने एहंकार को दूर रखना होगा और पहला कदम उठाएं दोस्तों आपको ये जानकर आश्चर होगा कि आपका साथी भी उसी एनुपात में अपनी भावनाओ को व्यक्त कर रहा है दोस्तों आप लोगों का जीवन अच्छा चल रहा है लेकिन आप लोगों को बता दू सपने में आप अपने और अपने प्रेमी की बीच की दूरी को बढ़ने ना दीजिए दोस्तों यदि रिष्टे में विश्वास हो तो कोई भी परेशानिया आपको अलग नहीं कर सकती दोस्तों के साथ में मस्ती का प्रोग्राम बन सकता है आपके लिए सफलता आपके कई वार से जुड़ी होई है इसके लिए दोस्तों आप लोगों को स्वैम के आराम और अपने प्रिये जनों के दीभाव का या फिर स्वास्त के बीच में दोस्तों संतूलन बनाए रखने की बेहत आवशकता है दोस्तों आज आप पर रुमैंस का खुमार इस तरह से चाया रह सकता है कि आप दुनिया भी भूल बैट चकते हैं दोस्तों कोई भी नई शुरुआत के लिए आज का दिन काफी बैतर हैने वाला है ढुल दुनिया भी प्रड़ कि आपकता है हाहा सब परस्तों क कि तर क्या कम तुम्योंत है